नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका health and beauty review में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बतन जली दिवी केशोर Google के बारे में बताऊंगा दोस्तों दिवी केशोर Google के क्या-क्या health benefits है किन-किन condition में आपके इसका use कर सकते हैं कितनी इसकी price है और कहां आपको यह available होगा complete detail आपको इस वीडियो में इसके बारे में मिलेगी इससे पहले में बताना चाहूंगा अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में दिगए भी बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का notification आपको आसानी से मिल सके दोस्तो हम बात कर रहे हैं दीव केशो और गुगल की तो अगर इसके contents की बात की जाए इसमें क्या-क्या composition डला हुआ है तो दोस्तों इसमें शुद्ध गुगल का यूज किया हुआ है सोट, काली मिर्च, पीपल, विविडंग, दंती मूल, निसोड, हरड, बहेडा, आमला और गिल इसमें की बात करूँ तो यह हर इंडेंड अपने अपने हैल्थ benefits रखते हैं कि हर प्रकार की प्रॉब्लम को ठीक करते हैं दोस्तों अगर की benefits की बात करूँगे, अगर आप केशो और गुगल का यूज करते हैं या अगर टॉक्टर आपको केशो और गुगल तो अगर आपके शुर्ड गूगल का यूज करते हैं तो आपकी पॉड़ी में यूरीक एसिड जो है कंट्रोल में होता है इससे अर्थराइटिस की प्रब्लम और गठिया की प्रब्लम आपके ठीक होती है दोस्तो वांड्स और अर्सल जो घाव आपको हो जाते हैं अलसर हो बनते हैं उनको भी भरने में उनको हील करने में काफी अच्छा होता है दोस्तो एक बहुत की अच्छा ही अक्छा इन तो बलड जो इंप्योर ब्लड होता है, उसको ढटोर करता है और तॉक सिर्ज़ कि आपकी बाडी में जम जाते हैं वह फॉनलिटिइने आपको नियुक उनको भी फ्लश आउट करता है और आपकी बोडी को प्यॉर करता है दोस्तो जोसे पर्टिकुलर कुछ इंडियन के बात करूँ तो उसे सोट होता है वो खास करके आपकी जोडों के प्रब्लम को ठीक करने के लिए काफी अच्छा होता है दोस्तो गुगल भी आपकी जोडों प्रब्लम आपकी आमला है रच भेहडा से ठीक होती है दूस्तोस्तों गिलोस में जोकि आपकी मूड़ाँ इस इस्टरम को भडाता है आपकी इम्युनिथी पावर और को बढ़ाता है। तह सभी प्रकार के प्रप्लम को दूर करता है दूस्तों के भिंग स्कियर प्रब्ल की एक चुट बॉटल है यह आपको किसी भी पतंजली स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी आई होप दोस्त आपको वीडियो पसना है वीडियो पसना है वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नाम हो ले धन्यवाद